Hello everyone, welcome again on my channel education tutorials. दोस्तों, जैसा कि हम लोग सीटेट मैथ्स की सीरीज़ चला रहे हैं और ये इसका चैप्टर नंबर दो है जिसका नाम है MATHEMATICAL OPERATIONS। आज हम लोग इसकी स्टडी करेंगे दोस्तों। एक हफ्ते तक टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से बोर्ड पर क्लास नहीं चल पाएगी किसी वजह से। एक हफ्ते बाद स्थिति थोड़ा सा नॉर्मल होने पर जैसे बोर्ड पर क्लास चलती है वैसे ही क्लास चलेगी। चलिए देर न करते हुए वीडियोस को शुरू करते हैं और क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। एक चीज़ और, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और दोस्तों में शेयर कर लीजिए। चलिए, इसका क्वेश्चन नंबर एक है आपका। यहाँ पर x star y is equal to लिखा हुआ है x square y square plus x y, ये लिखा हुआ है और उसके बाद एट स्टार फाइव लिखा हुआ है। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करा जाएगा, क्योंकि कहा जा रहा है एक्स, उसके बाद एक स्टार बना हुआ है और वाई लिखा हुआ है। तो जैसे आपका इस आइडेंटिटी खोलने पर आपके पास जो दिया गया है वैसे ही सेम टू सेम आपको लिखना है। मतलब क्या करना है, आप लिख लीजिए एट, उसके बाद स्टार बना लीजिए और five is equal to x square कहा है तो आप एट का स्क्वायर ले लीजिए, उसके बाद वाई का स्क्वायर कहा है तो आप फाइव का स्क्वायर ले लीजिए और उसके बाद उसके बाद एक्स वाई दिया है तो आ, आप एट इंटू फाइव ले लीजिए। एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और eight into five is equal to forty. अब सबको ऐड कर लीजिए आप, तो ऐड करने पर हो जाएगा आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। तो देख लीजिए इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चंस के नंबर पर मत जाइएगा, एक दो तीन आप अपने तरफ से डाल लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर है इसमें, इसमें लिखा हुआ है eighteen whole three by four में कितने वन बाई ट्वेल्व, टू नहीं है ये वन बाई ट्वेल्व है एक्चुअली, कितने वन बाई ट्वेल्व हैं। ठीक है, देखिए इसको सॉल्व करने के लिए पहले आप क्या करिए कि आप लिख लीजिए eighteen whole three upon four divided by one upon twelve, मतलब इस नंबर से क्या करेंगे आप, डिवाइड कर देंगे वन बाई ट्वेल्व से। ठीक है, अब आप इसको सॉल्व करिए, एटीन फोर ज़ा सेवेंटी टू और सेवेंटी टू और three seventy five upon four divided by one by twelve, यहीं पर आप रेसिप्रोकल कर लीजिए ट्वेल्व अपॉन वन। जैसे, जैसा कि मैंने पहले बताया है आप लोगों को कि अगर डिवीज़न होता है तो वहाँ पर क्या कर लिया जाता है, इंटू करके उसका रेसिप्रोकल कर लिया जाता है। अब आप काट लीजिए, सेवेंटी फाइव थ्री ज़ा लिख लीजिए, सेवेंटी फाइव थ्री ज़ा कितना होता है दो सौ पच्चीस, तो इसका आंसर हो जाएगा दो सौ पच्चीस। ठीक, MATHEMATICAL OPERATIONS में आपके सामने जो क्वेश्चंस रखे गए हैं ये बहुत ही अच्छे सेलेक्टेड क्वेश्चंस मैंने रखा हुआ है। ऐसा ही नहीं कि उठा के मैंने क्वेश्चंस को रख दिया हुआ है। इन क्वेश्चंस का आप खूब अभ्यास करिएगा और इससे रिलेटेड इसी तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे।
अगला क्वेश्चन है चालीस हज़ार तीन सौ बीस, forty thousand three hundred twenty divided by eight divided by nine divided by ten. जब इस तरह का डिवीज़न एक साथ दिखे तो आप क्या करिए, इस सबको अपॉन में इंटू में लिख लीजिए, मतलब एट इंटू नाइन इंटू क्या टेन, ऐसे, ठीक है। यही इसका तरीका होता है। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल कर लीजिए। अब उसके बाद क्या करेंगे आप, एट से काट दीजिए, एट फाइव ज़ा फोर्टी और एट फोर ज़ा थर्टी टू, ठीक है, पाँच सौ चार हो गया। और हाँ इसको काटिए नाइन से, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव और नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, तो इसका आंसर हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। देखिए ऑप्शन में कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है। ये मैंने लिखा है लेकिन इसको लगाएंगे नहीं क्योंकि सिंपल एडिशन है, आपको ऊपर नीचे लिख करके नंबर्स को लिखना है, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लिखा गया है nine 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 into nine nine five upon nine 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 into nine nine nine. बहुत सारे नाइन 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 दिए गए हैं, तो इसको कैसे करेंगे, पहले आप इसका हिस्सा मल्टीप्लाई कर लीजिए, nine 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 into nine nine nine. चलिए उसके बाद जो ऊपर नंबर होता है इसको आप हमेशा प्लस में लिखिए, नाइन नाइन फाइव, ठीक है। अब उसके बाद क्या करिएगा आप, इसके बाद आप ये करो कि अपॉन में भी नाइन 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 दे दो, कौन सा, ये वाला, और इंटू में नाइन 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 आप दे दो, और nine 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 काट दो, आपके पास जो बचा वो ये नंबर बचा, ठीक है। अब आप क्या करोगे, अब आप ये करो कि नाइन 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 सब इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर आपका आएगा, मल्टीप्लाई कॉपी में अपने कर लेना, nine nine eight double zero one करके देख लेना, और उसके बाद इसमें नाइन नाइन फाइव आप जोड़ दोगे, तो नाइन नाइन फाइव जोड़ने पर आपका आंसर आ जाएगा nine nine eight nine nine six, जोड़ लेना, ठीक है। तो आप ज़रा मिला लो किसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ए नहीं सही होगा, इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा nine nine eight nine nine six, B वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन भी आपका बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोग इसको लगा पाएंगे, कोई सी दिक्कत इसमें नहीं आएगी, सिर्फ मल्टीप्लाई है। अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको सॉल्व कराता हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा गया है three upon five into one upon four.
और अपॉन में है ज़ीरो पॉइंट सेवन, ठीक। तो देखिए वन नंबर के बाद डिशमल यहाँ है और वन नंबर के बाद डिशमल ऊपर है, तो इसको एक डिशमल को आप काट दीजिए। अब आप क्या करो, सेवन से थर्टी फाइव को डिवीज़न कर लो, फाइव बार में गया, फोर्टीन फाइव का कितना होता है, सेवेंटी होता है, लेकिन वन नंबर के बाद डिशमल है तो इसका आंसर हो जाएगा सेवन पॉइंट ज़ीरो या सेवन, ठीक है। सेवन पॉइंट ज़ीरो और सेवन दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है, इससे कंफ्यूज मत होइएगा कि ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं, नहीं बिल्कुल नहीं, सेवन पॉइंट ज़ीरो और सेवन दोनों सेम चीज़ है। तो अगर आप सेवन देखें तो कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए अगले क्वेश्चंस पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका zero point five five five, zero point five five, zero point five का मान क्या होगा, ये कहा जा रहा है। अब देखो क्वेश्चन तो है ये बहुत इजी, लेकिन, अ, जो बच्चे मैथ्स की प्रैक्टिस नहीं किए रहते उसको उनको उतारने में बहुत प्रॉब्लम होती है कि कैसे अगर ये नंबर ठीक से उतर आएंगे, ऊपर नीचे उसको लिखा जाएगा तो क्वेश्चन आसानी से लग जाएगा। देखो मैं बता दे रहा हूँ तरीका इसका क्या है। सबसे पहले देखो जैसे लिखा है पहले ज़ीरो पॉइंट फाइव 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 आप लिख लो, उसके बाद ज़ीरो से पकड़ के चिपकाओ, ज़ीरो से पकड़ के चिपका के लिखो, मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव, जो नंबर छूटा उसके सामने ज़ीरो लगा लो, ठीक है, यही इसका तरीका है। जैसे लिखो ज़ीरो पॉइंट, अब फाइव लिखा है, फाइव यहाँ उतारो, जो नंबर छूटा आप ज़ीरो ज़ीरो उतारो, मतलब आपको पॉइंट से पॉइंट चिपका के लिखना है, ठीक है, इसी तरीके से समझ लो। चलो अब जोड़ लो उसको, five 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 ten, ten के ज़ीरो कैरी वन हो गया और सिक्सटीन के सिक्स कैरी वन हो गया, मतलब वन पॉइंट सिक्स ज़ीरो फाइव, यही इसका आंसर हो जाएगा। और इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चंस पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन है आपका सेवेंटी फाइव इंटू और ब्रैकेट में कुछ चीज़ें ऑपरेशंस दिए गए हैं। तो आप क्या करोगे, पहले आप सबसे पहले ब्रैकेट की चीज़ों को सॉल्व करोगे, ठीक है, इस चीज़ को याद रखो। देखो मैथ्स में जो प्रॉब्लम होती है कोई बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें नहीं गलती करती हैं, छोटी-छोटी चीज़ गलती करती है। अब आप क्या किए, जैसे आपने नंबर देखा तीन में चार जोड़ना शुरू कर दिया, नहीं, आप कहीं गलती कर जाओगे, ठीक है। मैं वीडियो इसीलिए बना रहा हूँ ताकि मैथ्स की जो बेसिक प्रॉब्लम है वो आपको मैं दूर कर सकूँ, ठीक। तो देखिए इसमें सबसे पहले आप बोडमास लगाइए, पहले आप डिवीज़न करो और फिर एडिशन करो। डिवीज़न करो, चार में दो से ओरल डिवाइड करो, दो बचा, मतलब डिवाइड करने पर दो आपका क्वोटेंट आ गया, और फिर तीन उसमें ऐड कर लो, पाँच हो जाएगा। तो आपके सामने पचहत्तर गुणे पाँच क्या हो जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस के पाँच हासिल दो, पाँच सत्ते पैंतीस और दो सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर ये है, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चंस को बनाओ।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, देखो ये लिखा गया है। अब देखो इसमें दो बार डिवीज़न है ना, अभी मैंने बताया इसमें क्या किया जा सकता है, आप इसको अपॉन में लिख लो। देखो जैसे 125 लिखो, लिख लिया। अब उसके बाद 25 इंटू फाइव, ठीक है, और इक्वल के सामने जो लिखा हुआ है एक्स माइनस नाइन्टी नाइन, आप उसको लिख लो। 25 पंजे कितना होता है, 125, 125 से 125 कट जाएगा, एक बचेगा ना। अब उसके बाद क्या हो सकता है बताओ। अब इसके बाद ये होगा कि देखो इसके सामने वन लिख लो, equal to x minus ninety nine, यही बचा ना। आप नाइन्टी नाइन को इधर लेकर चले आओ तो क्या हो जाएगा, नाइन्टी नाइन प्लस में आ जाएगा, तो ninety nine plus one is equal to hundred ना। ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चीज़ों को आसान बनाना भी पड़ता है, चीज़ें आसान होती भी हैं और जहाँ पे चीज़ें आसान ना हो आपके लिए आप उसको आसान बनाओ, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चंस पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका 500 प्लस 200 और ब्रैकेट में, पहले आप ब्रैकेट को सॉल्व कर लो, क्या हो जाएगा, 500 और 200 मिलके 700 हो गया, इंटू फोर हो गया, और यहाँ पर तीन और दो मिलके 5 हो गया। अब इन तीनों का मल्टीप्लाई कर लो, 20 और सते कितना हो जाएगा, 14,000 के करीब आ जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा इसमें, 24 के ऑप्शन में करेक्ट हो जाएगा आपका बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से ये क्वेश्चंस आपका सॉल्व हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चंस पे आ जाइए। अगले क्वेश्चन में देखिए 444 डिवाइडेड बाई इंटू 15, क्या करेंगे पहले, इंटू या डिवीज़न? जवाब दीजिए पहले इसका क्या करेंगे, डिवीज़न करेंगे। तो आप क्या करो, एक मतलब 444 डिवाइडेड बाई 16 इंटू वन अपॉन फाइव ये कर लो, ठीक है। इसका आंसर पॉइंट में आएगा, पहले इसका इसका डिवीज़न कर लेना और जो रिजल्ट है उसमें one by one point five से मल्टीप्लाई कर लेना। तो देखो इसका जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा forty one point six two five. अब डिवीज़न करना है, डिवीज़न खुद से कर लेना और जो, जो रिजल्ट आएगा उसको 1.5 से मल्टीप्लाई कर लेना। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला क्वेश्चन है तुम्हारा 23 इंटू ब्रैकेट और फिर डिवीज़न दिया गया है। अब इसको कैसे करोगे, इसको करने के लिए आप क्या करो, देखो पहले आप ब्रैकेट को ऑपरेट करोगे ना, तो आप लिखो 23 इंटू कितना, 40 डिवाइडेड बाई 100 है, डिवाइडेड बाई 100 कर लो और नीचे कर लो। तो अब क्या करोगे देखो, अब इसको ट्वेंटी टू ज़ा हंड्रेड कर लो, ट्वेंटी, ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी कर लो, ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड कर लो, तेईस दूनी क्या हो गया छियालीस बटा पाँच, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लो, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन ना भाई, ऐसे होगा, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव हो गया और वन बचा, फाइव टू ज़ा टेन, ओरल करो, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 9.2। कम से कम लिखने की कोशिश करना है एग्जाम में, कॉन्फिडेंस बनाना है, क्वेश्चंस को बार बार लगाना है, अभ्यास करना है, कम से कम तीन बार एक क्वेश्चंस को बनाइए, तभी आपके अभ्यास होगा और क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों कुछ क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के लिए सॉल्व कर दिया है। अगर आपको ये इस तरह की स्क्रीन पे पढ़ाना ठीक लगता है तो आप बताइएगा, मैं इसी तरह की क्लास कंटिन्यू करूँगा। फ़िलहाल एक हफ़्ता नहीं चल पाएगा, टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से केयर्स पे चीज़ों को दिया गया है, जब वो वहाँ से बन के आ जाएंगी तभी बोर्ड पर क्लास चल सकती है। अगर ये आपको कंटेंट पसंद आता है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, दोस्तों में शेयर कर लीजिए। अभी इसकी और भी सीरीज़ आएगी, सीरीज़ का मतलब इस चैप्टर का अभी और भी पार्ट्स आएगा, उसको उसमें और क्वेश्चंस को आपको आ, आ, अच्छे क्वेश्चंस को, लेवल क्वेश्चंस को सॉल्व करवाया गया है। चलिए, thank you.